नमस्कार दोस्तों, आप सबका AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे शुक्र जब सातवें भाव में हो तो उसके किस प्रकार के परिणाम देखने मिलते हैं, शुभ और अशुभ दोनों। आ, वैसे कहें तो सातवें भाव में शुक्र के पास बहुत बल होता है, अगर अच्छी स्थिति में है तो अच्छे परिणाम देता है। खासतौर से जो भौतिक परिप्रेक्ष्य है जीवन के, चाहे वो करियर हो, आ, पैसा हो, आ, शादी हो या कोई जीवन में और आ, पद हो, प्रतिष्ठा हो, इन सब के लिए शुक्र बहुत अच्छा माना जाता है। और इसके अलावा भी उसके कई सारे अच्छे परिणाम हैं जिनके बारे में आज हम जानेंगे। और यदि कोई नकारात्मक परिणाम आपको उसके दिखाई देते हो तो उसके उपाय क्या है उनके बारे में भी चर्चा होगी। तो आइए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो ऊपर दिए वेबसाइट पर जा सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो हम बात कर रहे हैं शुक्र जब सातवें भाव में हो तो उसके किस प्रकार के परिणाम दिखाई देते हैं। सबसे पहले बात करेंगे अच्छे परिणामों की। तो अच्छे परिणामों से अर्थ यह है कि भाई शुक्र बली स्थिति में होना चाहिए। तो बली स्थिति का मतलब होता है कि शुक्र जो है अपनी राशि में है, उच्च की राशि में है, मित्रवत राशियों में है, केंद्र या त्रिकोण या दूसरे या ग्यारहवें भाव धन और लाभ के स्वामियों के साथ योग बना के बैठा है, जो नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं यानी गुरु, बुध, चंद्र, इनके साथ योग बना के बैठा है तो सातवें भाव में शुक्र बहुत अच्छे परिणाम देता है। इसके अलावा शुक्र के जो मित्र ग्रह जैसे शनि, राहु भी, वह भी अगर है पर बहुत उसको पीड़ित नहीं किए हुए हैं, खराब राशियों में नहीं बैठे हैं, तो वो भी अच्छे परिणाम सातवें भाव में शुक्र के साथ देते हैं। अब इसके अलावा एक और चीज़ देखी जानी चाहिए कि जिस ग्रह की राशि में वो बैठा है वह ग्रह स्वामी ग्रह उस राशि का कुंडली में अच्छी स्थिति में होना चाहिए ताकि शुक्र को बल मिले। और दूसरा, सूर्य, चंद्र और लग्न के स्वामी, ये सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, पूरी कुंडली का बल तय करते हैं। अगर सूर्य, चंद्र, लग्न के स्वामी कमज़ोर पड़ेंगे तो बाकी ग्रह आपके कितने ही बढ़िया बैठे हैं, उनकी दशाएं चलेंगी भी तो भी परिणाम आपको कुछ दिखाई नहीं पड़ेंगे। तो बात ये रहती है कि सूर्य, चंद्र, लग्न के स्वामी पूरी कुंडली का बल तय करते हैं। ये जितने बली हैं, जितने अच्छे योग बना के बैठे हैं, उतनी कुंडली में ताकत होगी, उतने ही बाकी ग्रह परिणाम अच्छे दे पाएंगे। तो अब जितनी भी कंडीशंस कही गई यहाँ पे, जितना शुक्र वैसे योग बना रहा है नवांश में भी अगर अच्छी परिस्थिति में, तो उतना उसके पास बल माना जाएगा और अच्छे परिणाम देने की शक्ति होगी। सबसे पहले देखिए सातवां भाव काम त्रिकोण का हिस्सा, शुक्र माया का ग्रह है। तो यहाँ पे ये पहली बात तो व्यक्ति को भौतिकवादी महत्वाकांक्षाएं और स्वभाव पैदा करता है। तो मटीरियलिस्टिक नेचर और मटीरियलिस्टिक एम्बिशंस बढ़ा देता है कि भाई व्यक्ति जीवन में चाहते हैं कि भाई हमारा एक जो है अच्छा करियर हो, मान पद प्रतिष्ठा हो, इज्जत हो, पैसा रुपया हो। मेनली शुक्र लक्ष्मी का ग्रह है तो वो कंट्रोल करता है धन, संपत्ति और समृद्धि को। तो ये स्थिति जो है पहली बात तो भौतिक महत्वाकांक्षा तो पैदा करती ही है कि एक मटीरियलिस्टिक डिज़ायर्स और एम्बिशंस और नेचर तो इंसान को देगी ही, पर उसके साथ साथ अगर बाकी ग्रह जैसे, क्योंकि अच्छे योगों की बात हो रही है, तो वह व्यक्ति को जो है पुरुषार्थ भी देते हैं, भाग्य भी देते हैं, ताकि आपको जीवन में अवसर भी मिल सके और आप उन अपने जो आपकी महत्वाकांक्षाएं या इच्छाएं उन्हें पूरा भी कर पाएँ। तो ये स्थिति जो है भौतिक प्रगति के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है कि मटीरियल प्रोग्रेस के लिए, सक्सेस के लिए हर संदर्भ में, चाहे वो पैसा, ज़मीन, जायदाद, गाड़ी, बंगला, ऐशो आराम, दुनिया के जो भी चाह रहे हो, वो सब शुक्र देने की जो है ताकत रखता है सातवें भाव में अगर बढ़िया बैठा है। इसके अलावा यहाँ पे राशियों के ऊपर ये डिपेंड करता है कि भाई या तो शुक्र व्यक्ति को काफ़ी जो है, क्योंकि सातवां भाव देखिए बिजनेस का माना गया है और समाज का माना गया है, सोसाइटी का, और शुक्र सोसाइटी का ग्रह है। शुक्र, बुध, शनि, राहु व्यापार के कारक भी माने जाते हैं, ट्रेडर है, मर्चेंट है। तो यहाँ पे ये राशियों के ऊपर बहुत निर्भर करता है कि क्या राशि है, क्योंकि राशियों के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखे हैं, हर ग्रह किस राशि में क्या परिणाम देते हैं, आप उसको चैनल की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। पर depending on the zodiac sign, राशियों के ऊपर ये निर्भर करता है कि या तो ये व्यक्ति को बहुत जो है बिजनेस माइंडेड बनाता है, चतुर बनाता है, दुनियादारी की एक गहरी समझ देता है और वास्तविक समझ देता है। ये नहीं कि किताबी ज्ञान कहीं से पढ़ लिख के चले आए हैं, ऐसा ज्ञान जो कि उसको पता है कि व्यवहार कुशलता जिसे कहते हैं, तो व्यक्ति को यहाँ पे सोशली एडेप्ट बनाता है, कैसे दुनिया चलती है, कैसे हकीकत में काम होते हैं, कैसे लोगों से डील करना चाहिए, कैसे पैसे का फ्लो चलता है, कैसे धंधे चलते हैं, इन सब की जो एक गूढ़ वास्तविक समझ है वह भी शुक्र देने की शक्ति रखता है। अगर उसका संबंध बुध, शनि, राहु में से किसी के साथ है अच्छा, तो वो देगा, इस तरीके की बुद्धि भी देता है। तो वो एक जो एटीट्यूड है दुनिया को गहरे से, बारीकी से, चतुरता से समझने वाला, वह भी शुक्र प्रदान करता है। ये राशियों पर बहुत डिपेंड करेगा। तो अगर शनि, बुध, राहु इनके साथ संबंध है या उनकी राशियों में है तो ये ज़्यादा होगा। और ऐसे ही इसके अलावा जो है फिर से राशियों पे ही डिपेंड करता है कि अगर मान लीजिए शुक्र जो है वो चंद्र या सौम्य राशियों में है तो वो जो है व्यक्ति को थोड़ा इमोशनल भी बना देता है। अब वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा लॉजिकल और रियलिस्टिक और बिजनेस माइंडेड ना बना करके व्यक्ति को काफ़ी social, creative, emotional, extrovert, artistic ऐसे एटीट्यूड भी दे सकता है। तो ये कुंडली पे भाई डिपेंड करता है कि शुक्र की कंडीशन क्या है, किस राशि में वो बैठा है। तो राशियों के ऊपर निर्भर करेगा, या तो बहुत कुशल व्यापारिक बुद्धि देने लग जाता है या फिर व्यक्ति को बहुत ही जो है सृजनात्मक, क्रिएटिव, सोशल, इमोशनल, आर्टिस्टिक एक नेचर देने लगता है। और दोनों के लिए वो बहुत अच्छा है। तो राशि और योग पे बहुत डिपेंड करता है। इसके अलावा शुक्र और बुध जो होते हैं वो भाषा के ग्रह हैं, कम्युनिकेशन के। तो अगर शुक्र अच्छा है, दूसरा तीसरे भाव में अच्छे योग हैं, बुध की कंडीशन ठीक है, तो ये व्यक्ति के भीतर जो है एक अच्छी भाषा शैली देता है। आप अपने कम्युनिकेशन से, अपने बर्ताव से, अपने व्यवहार से लोगों को प्रभावित कर पाते हैं। तो परसुएसिव, इम्प्रेसिव कम्युनिकेशन स्टाइल है, सिविलाइज्ड नेचर है, शांत व्यवहार है, काफ़ी एक सॉफ्ट एटीट्यूड देता है, जिससे कि व्यक्ति दूसरों को प्रभावित कर सके। तो यहाँ पे जो एक परसुएसिव, ह्यूमरिस्टिक, हाँ, इस तरीके का कम्युनिकेशन स्टाइल है। और दूसरा यह सोशली एडेप्ट बनाता है कि आप लोगों से भले ही आप कितने इंट्रोवर्ट इंसान क्यों ना हो, पर अपनी बात को अच्छे तरीके से पेश करना आता है, लोगों को अप, जो है प्रभावित करना आता है, और लोग आपसे जो है बात आपकी जो सुन करके वह जो आप काम चाहते हैं वो पूरा भी कर पाए, तो वो भी उसके लिए अच्छा। तो सोशली एडेप्ट बनाता है, भले व्यक्ति क्यों इंट्रोवर्ट क्यों ना हो। तो ये भी एक पार्ट आता है। तो यहाँ कम्युनिकेशन का एंगल जो है वो भी बढ़िया हो जाता है। इसके अलावा शुक्र और सातवां भाव विवाह का होता है, मैरिज, और मेनली मैरिज रिलेशनशिप्स भी देख सकते हैं, बट उसके लिए पांचवा भाव मेन होता है। सातवां भाव शादी ब्याह का ही मेन है, और शुक्र विवाह का कारक ग्रह होता है। पुरुषों में उसकी भूमिका और ज़्यादा होती है, बट होता दोनों के लिए, महिला पुरुष दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो शुक्र अगर सातवें भाव में अच्छा है, बली है, योग अच्छे बनाए हैं, और बाकी योग शादी के लिए और भी देखे जाते हैं, तिथि का स्वामी बाकी चीज़ें, तो सबके ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं, आप उसको ऊपर प्लेलिस्ट दिखाई जा रही है, आप उसको देख सकते हैं मैरिज को कैसे देखा जाता है कुंडली में। पर शुक्र सातवें भाव में अगर बली है तो निसंदेह यहाँ पे शादी ब्याह टाइम पे देता है, अच्छी शादी देता है, पार्टनर जो रहे, जो भी पति पत्नी है उसके साथ एक अच्छा प्रेम वाला संबंध रहे, आत्मीयता हो, घनिष्ठता हो, एक सुखद वैवाहिक जीवन हो, उसके लिए वह बहुत अच्छे योग बनाने की, मतलब अच्छे योग अगर हैं तो वो ताकत रखेगा अपनी। इसके अलावा ख़ास तौर से पुरुषों में, विशेषकर महिलाओं में भले ही उतना ना हो, पर पुरुषों में ये विवाह के बाद तरक्की भी दिखाता है कि अगर अच्छे योग हैं शुक्र के सातवें भाव में तो ये क्या कहेगा कि भाई हो सकता है विवाह के पहले आप बहुत ज़्यादा कुछ ना कर रहे हो ज़िंदगी में, बट विवाह के बाद जो है ज़िंदगी में व्यक्ति का भाग्योदय होता है, अच्छे अवसर मिलते हैं, तरक्की होती है, धन संपत्ति समृद्धि ये सब चीज़ें आने लगती हैं। तो ये पुरुषों के केस में ज़्यादा मैटर करता है महिला के केस से। महिला में उल्टा देख सकते हो, महिला में हो सकता है कि भाई शादी हो जाए उसकी तो उसके पति को लाभ देखने मिल जाए, तो ये पार्ट देखने मिलता है। बट शुक्र जो है सातवें भाव में अगर बढ़िया है तो विवाह के लिए, पारिवारिक जीवन के लिए, रिश्तों के लिए बहुत अच्छा माना जाता है और एक अच्छा खुशहाल पारिवारिक वैवाहिक जीवन देने के लिए उसके पास शक्ति होती है। इसके अलावा कई ऐसे फील्ड हैं एजुकेशन के या करियर के, मेनली करियर के, जो कि यहाँ देखे जा सकते हैं। बाकी कुंडली में आपको और योग देखने होंगे। तो यहाँ पे एक तो बिजनेस और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के अगर योग कुंडली में है तो शुक्र ये दे सकता है। फैमिली बिजनेस हो या खुद से व्यक्ति काम करे वो अलग बात है, बट यह है कि बिजनेस के, एंटरप्रेन्योरशिप के, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के योग अगर बनते हैं तो शुक्र वो दे सकता है। फिर जो लोग जो हैं बैंकिंग में, फाइनेंशियल इंडस्ट्रीज़ में काम करते हैं, शुक्र धन का कारक है, तो धन संबंधी, वित्त संबंधी जो क्षेत्र हैं, चाहे वो bank, audit, account, tax, insurance, financial service, investment areas, कुछ भी हो सकता है। तो जो कॉमर्स और बैंकिंग वाले इलाके हैं, फाइनेंशियल सेक्टर वाले इलाके देखे जा सकते हैं। फिर सेल्स, ट्रेड, सप्लाई, डिस्ट्रीब्यूशन इनके लिए अच्छा है। आर्ट्स के लिए, हर प्रकार की आर्टिस्टिक एरियाज़ के लिए बहुत अच्छा, चाहे वो फाइन आर्ट्स हो, संगीत हो, कला हो, चित्रकारी हो, अभिनय हो, नृत्य हो, मनोरंजन का जगत है, फिल्में हैं, मीडिया है, पत्रकारिता है, मास कम्युनिकेशन है, डिज़ाइन है हर प्रकार की, चाहे interior design, fashion design, product design, graphic design, कोई भी डिज़ाइन, इंजीनियरिंग डिज़ाइन भी देख सकते हो अगर ऐसे योग है। फिर मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग का फील्ड है, फैशन का इलाका है, फैशन में जो कपड़े से रिलेटेड व्यक्ति काम करते हैं, टेक्सटाइल्स, फैब्रिक्स, गारमेंट्स इंडस्ट्री हो गई, ज्वेलरी हो गया, फुटवेयर हो गया, फैशन एक्सेसरीज से रिलेटेड सारी चीज़ें हो गई, ब्यूटी के इलाके हैं, कॉस्मेटिक्स है, सलून्स, स्पाज, मसाजेज, पार्लर्स, इस तरीके के जो एरियाज़ हैं, फिटनेस का सेक्टर है, टूरिज़्म और हॉस्पिटैलिटी है, तो हॉस्पिटैलिटी में hotel, restaurant, resort, casino, bar, pubs, ये सब जो हॉस्पिटैलिटी वाले एरिया है वो देखे जा सकते हैं। फूड और एफएमसीजी सेक्टर है, हैंडीक्राफ्ट्स है, होम डेकोर एरियाज़ है, फूलों का काम है, परफ्यूम्स और सेंट्स हो गए, या जो शादी ब्याह से रिलेटेड बिजनेस होते हैं, वेडिंग प्लानर्स कह लीजिए, या जो शादी ब्याह में जिनकी ज़रूरत पड़ती है, भाई बैंड बाजा हो गया, केटरिंग हो गई, कोई वो जो है टेंट वगैरह वाला काम हो गया, तो जो शादी ब्याह से संबंधित वाले जो लोग भी काम करते कराते वो भी देखे जा सकते हैं। तो इन शॉर्ट ये रहता है कि शुक्र सातवें भाव में लॉ लॉ का फील्ड भी दे सकता है। शुक्र हालांकि लॉयर नहीं है, बट लॉ में particularly corporate law, financial law, commercial law, ये तरीके के जो लॉज हैं, या फिर ये डिवोर्स लॉ, फैमिली लॉ, इन चीज़ों को ज़्यादा दिखाता है। <clears throat> तो शुक्र के सातवें भाव में बड़े अच्छे परिणाम होते हैं। और जैसा मैंने पहले भी कहा, सप्तम में शुक्र अगर अच्छा है, बाकी योग कुंडली में बढ़िया है, तो ये स्थिति जो है भौतिक प्रगति और सफलता के लिए बड़ी अच्छी मानी जाती है। जो भी आप जीवन में एक अच्छा करियर, मुकाम, पद, प्रतिष्ठा, अच्छा जीवन, गाड़ी, बंगला, ज़मीन जायदाद, जो कुछ भी सोचते साचते हैं, ये सब दे देता है। तो उसके लिए शुक्र बहुत अच्छा है सातवें भाव में। तो यहाँ पे अभी हमने एक बात तो ज़रूर देखी कि सातवें में शुक्र बहुत अच्छे परिणाम देने की शक्ति होती है। अब बात करते हैं कि यदि शुक्र पीड़ित हो जाए, खराब है, तो क्या होगा। तो देखिए, हर ग्रह के दो पक्ष होते हैं कि भाई अच्छे भी दे सकता है परिणाम, खराब भी दे सकता है। तब खराब परिणाम भी होते हैं, अब वो कुछ सूरतों में बन सकते हैं। सबसे पहले तो शुक्र को पीड़ित हो जाना चाहिए। पीड़ित का अर्थ है कि भाई शुक्र जो है खराब राशियों में, शत्रुगत राशियों में है, नीच है, नीच भंग नहीं बनाया हुआ है, जिस ग्रह की राशि में बैठा है वो कुंडली में पीड़ित हो गया, खराब बैठ गया, अच्छा नहीं बनाया योग उसने। इसके बाद शुक्र खुद पर खुद जो है छठे, आठवें, बारहवें भाव के साथ स्वामियों के साथ उसका संबंध ज़्यादा है, या फिर जो है शुक्र के ऊपर सूर्य, मंगल, शनि, राहु, केतु अशुभ राशियों में बैठकर उसे पीड़ित कर देते हैं, वो अस्त हो जाता है पूरी तरीके से खराब राशियों में बैठने पर, वक्री हो जाता है।
या फिर ग्रह दोष बना देता है। तो अगर मंगल केतु के साथ पर्टिकुलरली बैठा तो ग्रह दोष बना ही डालेगा सातवें में। तो इसलिए जो है शुक्र अगर ऐसी कोई परिस्थितियाँ खड़ी कर रहा है और पैरेलली सूर्य चंद्र लग्नेश भी कमज़ोर हैं, सही नहीं है इन तीनों में से कोई भी या तीनों के तीनों या एनीबडी, तो इसमें से अगर कोई भी ठीक नहीं है हालत में तो वह भी इस चीज़ की नकारात्मकता को बढ़ा डालेगा। तो यहाँ पे जो नेगेटिव रिजल्ट्स हैं वो सारे पॉसिबल जो हैं वो मैं आपको बताऊंगा। आपको किसी नतीजे पे एकदम से नहीं आना है, बाकी कुंडली को देखिए, जांचिए, बाकी योगों को देखिए, फिर किसी निष्कर्ष पे आइए। पर इसको जानकारी की तरह लीजिए कि भाई यहाँ पे एक ग्रह एक भाव में बैठने पर कितने बढ़िया और कितने खराब परिणाम देने की शक्ति रखता है। तो अगर शुक्र सातवें भाव में पीड़ित हो जाए, नेगेटिव है, सूर्य चंद्र लगने से सहारा नहीं है, वो भी कुंडली में सही नहीं, तो सबसे पहले तो ये माया के प्रति अंधापन पैदा कर देता है। यानी कि व्यक्ति के भीतर सिर्फ ऐसी सोच खड़ी हो जाती है कि भाई इंद्र तृप्ति और दुनियादारी में चीज़ें सुख साधन हासिल करना ही जीवन का एकमात्र उद्देश्य और लक्ष्य है। Blinded materialism, hedonistic life style, उससे अधिक उसको कुछ सुनाई दिखाई देता ही नहीं है। अत्यधिक लालसा लालच पैदा करता है, स्वार्थपरता बहुत बढ़ाता है, एहसान फरामोशी पैदा करता है, अपॉर्चुनिस्टिक बिहेवियर है कि हम अपने फ़ायदों के लिए लोगों के साथ संबंध बनाते हैं या शादी ब्याह करते हैं। बहुत ही जो है एक एक इमोशनलेस एटीट्यूड, धूर्तता वाला एटीट्यूड देने लग जाता है। और इससे हम बहुत इजी टू सी होता है कि भाई जो गोल्ड डिगर्स होते हैं, चाहे महिला हो चाहे पुरुष, कोई भी हो सकता है, जो शादी ब्याह रिश्ते इस वजह से बनाते हैं कि भाई पैसा रुपया ज़मीन जायदाद दौलत ऐशो आराम मिल सके, बाकी कोई शादी ब्याह घर परिवार से उन्हें लेना देना नहीं होता है। तो वो जो पार्ट है वो भी इससे देख सकते हैं। इससे ऐसे लोगों को भी देखा जा सकता है जो कि बहुत ही दोगले हैं, झूठे हैं स्वभाव में, तो fake, shallow, hollow, show off की भयानक आदत है। हाँ, एक बात ध्यान रखेंगे कि शुक्र कितना ही बढ़िया बैठे सातवें में, वो पब्लिक इमेज सोशल वैलिडेशन का भूखा जरूर होगा। यानी कि व्यक्ति जो है ये जरूर रहता है कि भाई उसको, उसके लिए मायने रखता है कि भाई मैं, मैं मेरी इज्जत लोगों की नज़र में मेरी रेपुटेशन अच्छी रहे, तो उस और लोग मेरी जो है एक उनकी एक रहता है कि उनकी ओपिनियन से हम कहीं ना कहीं जाने अनजाने से थोड़ा बहुत ड्रिवन हो जाते हैं, तो वो अच्छे शुक्र का निशानी। बट अगर ख़राब हो जाए तो क्या होगा? Excessive show off, desperate social validation, identity crisis, खुद को नहीं पता कि हम कौन है, तो हम दूसरों से प्रभावित होकर उन्हीं की नज़रों से अपने आप को देखते हैं कि भाई अच्छा हम ऐसे हैं। तो यहाँ पे सोशल वैलिडेशन की भयानक भूख, सामाजिक मान्यीकरण अत्यधिक बढ़ जाता है, ड्रामाबाजी की आदत होती है, अटेंशन सीकिंग एटीट्यूड है, अटेंशन पाने के लिए ड्रामा करने की आदत है, इररिस्पॉन्सिबल एटीट्यूड है, दुनिया के सारे ऐशो आराम चाहिए, करना धरना उसके लिए कुछ नहीं होता है। इसके अलावा वासना बहुत बढ़ाएगा। सातवां भाव लस्ट का भी होता है, मंगल राहु चंद्रमा के साथ अगर उसका कनेक्शन बना, एक्सट्रीम लस्ट पैदा कर देता है। और उसके अतिरिक्त विवाह और संबंधों के लिए बहुत ही खराब, क्योंकि अगर सातवें भाव में शुक्र पीड़ित होकर बैठा तो हर प्रकार की प्रॉब्लम्स मैरिज में, रिलेशनशिप में फेंकेगा। अब या तो शादी टाइम पे नहीं होती, होती है तो चलती नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम्स की झूठ है, जालसाजी है, धोखेबाजी है, विश्वासघात है, चीटिंग की आदत है, कमिटमेंट नहीं है, मैनिपुलेशन है, कोल्डनेस, बोरिंग, डल एनवायरनमेंट है, कोई प्रेम नहीं है, खाली एक दबाव में, प्रश्रय में आके शादी चला ली, दुनिया की नज़र में शादी टिका के रखी है, अंदर से टूटी बिखरी हुई शादी है, या एक कोई डिवोर्स है, सेपरेशन है, कोर्ट केसेस हैं, पति या पत्नी के स्वास्थ्य को, आयु को नुकसान है, मृत्यु है, इनमें से किसी भी तरीके के योग बना सकता है। For marriage it will be extremely negative. अगर सातवें में शुक्र पीड़ित गलती से भी हुआ तो शादी के लिए पूरी तरह बर्बाद कर देगा वो। तो यहाँ पे सातवें भाव में किसी भी तरीके के, वो कुंडली पे डिपेंड करता है, नवांश कुंडली पे भी बहुत डिपेंड करता है कि किस तरीके के प्रॉब्लम्स देख सकता है इंसान शादी ब्याह में। आ, ये भी हो सकता है कि डिनायल के योग बना दे, अगर ऐसे कोई बहुत ही ज़बरदस्त योग है कि भाई शादी नहीं होगी तो वो भी योग बना सकता है वो, तो इट डिपेंड्स. बट सातवें भाव में अगर शुक्र पीड़ित हुआ तो विवाह के लिए सबसे पहले ख़राब हो जाएगा, पारिवारिक सुख प्राप्त नहीं होता, कुछ भी कर लो नहीं होगा। इसके अलावा एडिक्शंस दे सकता है, किसी भी प्रकार के नशे की लतें हैं, चाहे वो sex addictions, gambling, substance abuse, smoking, drinking, कुछ भी पॉसिबल है डिपेंडिंग ऑन द चार्ट. इसके अलावा शुक्र क्योंकि धन का कारक है, पैसे का, तो पैसा अगर गुरु भी ठीक नहीं, नवा भाव ठीक नहीं, शनि राहु बुध का प्रभाव ज़्यादा है, तो यहाँ पे क्या रहेगा, सन्मार्ग यानी धर्म के मार्ग से पैसा नहीं आता है, भ्रष्टाचार से, अवैध गैरकानूनी तरीकों से पैसा कमाते हैं। तो यहाँ करप्ट, इलिसिट, इलीगल एक्टिविटीज़ से जो व्यक्ति जुड़ करके धन प्राप्ति कर रहे हैं वो भी देखे जा सकते हैं। अब्यूज़ ऑफ पावर है, क्योंकि सातवां भाव क्या है, पद का होता है, तो सातवें भाव में अगर शुक्र पीड़ित होकर बैठा तो अपने पावर का गलत इस्तेमाल, अपने पद का गलत इस्तेमाल, अपने स्वार्थों निहित फ़ायदों के लिए व्यक्ति उसका दुरुपयोग करता है, तो वो भी देख सकते हैं। इसके अलावा इससे हर तरीके के जो वाइट कॉलर क्राइम्स है, पैसे को लेके गबन घोटाला जो लोग कर रहे हैं, चोरी चकारी कर रहे हैं, वो सब देखे जा सकते हैं। घूसखोरी की जिसकी आदत है, ब्राइब्स लेने की, वो देखे जा सकते हैं। इसके बाद जिसका मतलब ऐसे भी इलाके, वो डिपेंड करता है, क्योंकि यार अंडरस्टैंड, फिर से कह रहा हूँ, जानकारी की तरह लीजिए, एक पोजीशन के बारे में ही बताया जा रहा है, तो इससे ये भी देखा जा सकता है अगर बहुत ही इस प्रकार के योग हैं तो किसी भी तरीके के जो अवैध गैरकानूनी कार्य हैं, चाहे वो वेश्यावृत्ति है, चाहे वो ड्रग्स का व्यापार है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग है, सट्टा बाजारी है, जुआ है, हर तरीके के उल जलूल काम जिसको कह लो, उसमें व्यक्ति जुड़ जाए, वो भी इससे देखा जा सकता है। इसके अलावा पैसा जो आएगा वो टिकेगा नहीं, क्योंकि काफ़ी ऐसी आदत होती है कि बस जो आया उसे उड़ा दो दुनिया, तो वहाँ पे पैसा टिकना मुश्किल हो जाता है। और या फिर संपत्ति का विनाश भी बन सकता है कि एक वक्त पे आपने पैसा बड़ा कमाया, फिर एक बार सारा निकल गया। डिफेमेशन है, इज्जत जो है वो एक लेवल पे कहीं ना कहीं ख़राब कर देता है, बट्टा लगाता है इज्जत पे, तो डिफेमेशन है किसी भी तरीके का पॉसिबल है डिपेंडिंग ऑन द योगस। और हेल्थ इश्यूज़ हो सकते हैं इसके अगर योग है, क्योंकि सातवां भाव मारक स्थान भी है, तो स्वास्थ्य को लेकर के तकलीफ़ें दे सकता है। अगर रोग के योग बना दिए तो डायबिटीज़ है, पैंक्रियाज की प्रॉब्लम्स है, हार्मोनल प्रॉब्लम्स है, यूरिनरी प्रॉब्लम्स है, किडनी के प्रॉब्लम्स है, आँखों की समस्या है, फर्टिलिटी प्रॉब्लम्स है, बच्चे होने में दिक्कत है या बच्चों को कोई कष्ट है, अबॉर्शन, मिसकैरेज या किसी तरीके के जेनेटिक डिसऑर्डर्स के योग हैं, जेनिटल प्रॉब्लम्स हैं, स्किन इश्यूज़ हैं या मेंटल इश्यूज़ हैं, मेंटल इमोशनल हेल्थ भी पुअर कर देता है। तो इनमें से किसी भी तरीके के अगर योग हैं तो ये पॉसिबल हो जाएगा। तो यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि शुक्र जो है नेगेटिव रिजल्ट्स देने की भी शक्ति है अगर सातवें में पीड़ित है। पर अब इनमें से कोई भी अगर नकारात्मक पक्ष आपको अपने जीवन में दिखाई देते हैं तो हमने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है कि कमज़ोर शुक्र के लक्षण क्या होते हैं, उसको सुधारने के उपाय क्या होते हैं, वास्तविक और ज्योतिषीय दोनों। उसका लिंक ऊपर कार्ड सेक्शन में दिखाया जा रहा है, डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आपसे आग्रह है उसे ज़रूर देखें। जो भी उसमें बातें कही गई उसको फॉलो करेंगे तो धीरे धीरे अपने जीवन में जो भी वो परेशानियाँ फेंक रहा होगा ठीक होना शुरू होंगी, पर कंसिस्टेंटली उसे फॉलो करना ज़रूरी होता है। तो यहाँ हमने आज बात करी शुक्र के सातवें भाव में परिणाम किस प्रकार के आते हैं। अच्छे भी बहुत बेहतरीन परिणाम है, नकारात्मक भी काफ़ी एक हैं जो कि वो दे सकता है। यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं, नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब कीजिए। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरी वेबसाइट, Facebook page, इंस्टाग्राम इन पर जा सकते हैं। इन सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। अन्यथा हम आपसे अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए आज्ञा दें। नमस्कार, धन्यवाद।